उत्तर प्रदेश के अपर मुख सचीव ग्रह अवनीज कुमार अवस्थी आज यानी 31 अगस को रेटायर हो रहे हैं हाला कि उनके एक्स्टेंशन पर कोई भी चर्चा नहीं चल रही आज देर साम तक अगर दिली से कोई फैसला नहीं आता तो फिर अवस्थी को रेटायर होना ही पड़ेगा संभावना इसकी जागत दिखाई दे रही है क्योंकि उनके सेवा विस्तार की चिठी केंद्र को भेजी गई है मगर कोई फैसला नहीं हो पाया फिलाल यूपी की नौकर साही में सबसे बड़ा सवाल अबनीज के एकस्टेंसन और रिटार्मेंट को लेकर है यूपी के ब्यूरो क्रेसी में पिछले एक महिने से उनके सेवा विस्तार को लेकर अटकले लगाई जा रही थी सबसे पहले अबनीस को एक साल के सेवा विस्तार देनी की प्रक्रिया सुरू की हाला कि सीर्ज सिस्तर पर सहमती नहीं बन सकी इसके बाद अब तीन महिने के सेवा विस्तार के कयात लगाय जा रहे हैं वहीं चर्चा थे कि CM योगी की करीबी होने की वज़े से उन्हें extension ज़रूर मिलेगा मगर retirement के दिन अभी तक कोई भी पत्र केंदर की ओर से नहीं आया लिहाजा अब इसकी उमीद कम है Euro Report, IPN